नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. SPN9news में आज बात करेंगे राजस्थान की। राजस्थान में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एंट्री होती और अचानक से सिर्फ और सिर्फ 10 सेकेंड में पूरे राजस्थान के जनता का दिल कैसे जीत लेते हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। और उसके बाद कैसे तिलमिला जाते हैं सीएम अशोक गहलोत साहब, वो भी वीडियो हम आपको दिखाएंगे। और दोनों वीडियो दिखाने के बाद हम आपको दरअसल बताएंगे कि ये खेला हुआ कैसे, ये ड्रामा हुआ कैसे, ये तमाशा हुआ कैसे, वो तमाम चीज हम दिखाना चाहते हैं। पहले अशोक गहलोत की तरफ रु-, रुख करते हैं। पहले अशोक गहलोत ने क्यों आखिर क्या कुछ कहा, वो हम आपको बताना चाहते हैं कि क्यों हुआ ये तमाम चीजें। पहले अशोक गहलोत को देखिए वो क्या कह रहे हैं।
ashok gehlot के हाथ में रहेगी।
देखिए, मैं पूरी तरह विनम्र शब्दों में आम जनता को रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बार बार कृपा करके बार बार सरकार बदल देते हो। मेरे अच्छे काम होते हैं तब भी आप, अ, हवा में बह जाते हैं। कभी मोदी जी की हवा में, एक बार कर्मचारी मेरे विरोध में हो गए थे क्योंकि हम उनको टक्कर नहीं कर पाए ढंग से, हमारा डायलॉग नहीं हो पाया उनसे, तो स्ट्राइक हो गई, तो उनके गार्ड बांध दिए उन्होंने, हमारी सरकार चली गई। हम स्वीकार करते हैं, डायलॉग रहता है उस वक्त में, मान लो स्ट्राइक के बाद में भी शायद वो स्थिति नहीं बनती, पर मेरा पहला टर्म था और हम डायलॉग नहीं रख पाए, सरकार चली गई। दूसरी बात, मोदी जी का एक ऐसा माहौल बना देश के अंदर, शीला दीक्षित चुनाव हार गई, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ हम जीतने वाले थे, वहाँ चुनाव हम हार गए और यहाँ पे भी हम हार गए। तो ये ऐसी स्थिति बनती। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ पब्लिक से, विनम्र निवेदन कर रहा हूँ, आप एक मौका और हमें दो। इस बार हम बताएंगे आपको जो अभी हम योजना लेके आए हैं, रिफाइनरी बन रही है, ई आर सी पी के लिए मैं संघर्ष कर रहा हूँ मोदी जी से कि आप इसको पूरा करवाओ। 13 जिले में पानी की योजना है ईस्टर्न राजस्थान की, वरना हम तो करेंगे ही करेंगे पूरा इसको। तो बड़ी बड़ी यो-, योजना में लेके आ रहा हूँ, कोई भूखा नहीं सोना चाहिए। तो और कितने गरीब लोगों को 1000 रसोई, रसोई का काम, अ, करीब करीब पूरा हो रहा है, तो कोई काम की कमी राजस्थान में नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि केंद्र सरकार हमें इमदाद करे, मदद करे आगे आए राज्यों के लिए। केंद्र सरकार का रवैया राज्यों के प्रति ठीक नहीं है।
आपने देखा अशोक गहलोत का वीडियो, वो दरअसल जो है अपनी बात भी रख रहे हैं और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोलते नजर आ रहे हैं। दरअसल सीएम अशोक गहलोत को मिर्ची इस बात की लग गई क्योंकि गुजरात में थे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वहां लोगों को संबोधित कर रात की को रवाना हो रहे थे और राजस्थान में एक जनसभा को संबोधित करना था उन्हें।
वहां वो लेट से पहुंचे और 10 बजे के बाद वहां लॉ एंड ऑर्डर यानी कानून है कि लाउड स्पीकर आप नहीं बजा सकते, यानी नहीं बोल सकते हैं। अब दर्शक भी वहां पे मौजूद, हुजूम इकट्ठा था देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुनने के लिए। लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसा किया कि अचानक से दिल जीत लिया। जोर जोर से उन्होंने जो है बिना माइक के बोलते नजर आए और लोगों का दिल जीतते नजर आए। लेकिन एक ऐसा उन्होंने एक्टिविटीज की जिससे चंद सेकंड में लोगों का दिल जीत लिया। क्या है पूरा मामला, पहले pm modi का बयान सुनिए।
अब मुझे पहुंचने में देर हो गई, अब दस बज गए हैं, तो मेरी आत्मा कहती है कि मुझे कानून नियम का पालन करना चाहिए और इसलिए मैं आप सबकी क्षमा मांगता हूं, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं दोबारा यहां फिर से आऊंगा और आपका ये जो प्यार है उसे मैं ब्याज समेत चुकता करूंगा। भारत माता की, भारत माता की।
स्वागत है भाई, स्वागत है, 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 स्वागत है भाई, स्वागत है।
आपने देखा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कैसे बयान सुन रहे हैं। अब आप समझ गए होंगे कि दरअसल ashok gehlot को मिर्ची क्यों लगा। आइए अब आपको सिलसिलेवार तरीके से समझाते हैं। हुआ यूं कि दरअसल जब माइक नहीं कर सकते तो उन्होंने कहा कि देखिए भाइयों बहनों, दरअसल खेल ये है कि अब आप इतने प्यारे हैं लेकिन कानून के दायरे में रहकर ही हम भी हैं, देश के प्रधानमंत्री होने के बावजूद। कितनी अच्छी मैसेज दे रहे हैं कानून व्यवस्था को लेकर। लेकिन फिर भी हम आपसे किसी और दिन संवाद करेंगे, बातचीत करेंगे। जय माता की जय कहते हुए लोगों से संवाद करते हैं। 10 सेकंड की वीडियो वायरल जो हमने आपको दिखाया और उसके बाद से ashok gehlot को मिर्ची लग जाती है, उसको डंडप करते नजर आते हैं। और उसके बाद ये वाली स्टेप जो उन्होंने <coughs> माफ कीजिए 3 बार किया, cm ashok gehlot जी को चुभ गई। और वो इसलिए क्योंकि ये 10 सेकंड की वीडियो पूरे राजस्थान के आवामों की दिल जीत ली देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और cm ashok gehlot को बुरा लग गया, मिर्ची लग गई। और मिर्ची क्यों लग गई मैं आपको बताता हूँ। दरअसल cm ashok gehlot के दिन ठीक ऐसे भी नहीं चल रहे हैं, वो अपने ही कांग्रेस से परेशान चल रहे हैं। उन्होंने जो बगावती तौर अपनाए उसे वो खुद ही परेशान चल रहे हैं। सोनिया गांधी अलग नाराज हो गई, राहुल गांधी अलग नाराज हो गए, पायलट का गुट अलग ही परेशान है। ऐसे में उनके हाथ में कुछ हक लग ही नहीं रहा। गांधी।
कांग्रेस अध्यक्ष पद को वो पहले ही ठुकरा चुके हैं। तो ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल है कि आखिर ashok gehlot का होगा क्या? और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचते हैं तो उसके बाद उन पर हमला करते नजर आते हैं और मिर्ची लग जाती है। देखिए दोस्तों, दरअसल खेल ये है कि चुनाव होने वाले हैं और चुनाव को लेकर पार्टियां तो तैयारी करेंगे, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, बीजेपी हो या फिर कांग्रेस हो, लेकिन सब पार्टियां तैयारी तो कर रही हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी अपने पार्टी की तैयारी कर रही है कि कैसे इसको दुरुस्त और मजबूत किया जाए। ऐसे में गहलोत के लिए और भी सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिर वो कांग्रेस के परेशानियों से जो जूझ रहे हैं उससे छुटकारा कब कर पाएंगे, उससे कब होश में आएंगे, ये एक बड़ा सवाल है जो हमारा बाखूबी तरीके से देख रहे हैं। देखना होगा कि आखिर <coughs> cm ashok gehlot ने जो हमला किया है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर, उनके तरफ से क्या बयान आते हैं। देखना यह भी होगा कि इस वक्त जो अध्यक्ष पद को लेकर गहमा गहमी चल रही है, तीन प्रवक्ताओं ने इस्तीफा भी दे दिया मल्लिकार्जुन के नामांकन भरने के बाद। तो ऐसे में कांग्रेस में जो गहमा गहमी चल रही है उससे सीएम के चेहरे को लेकर, सीएम को लेकर खूब मारामारी चल रहा है राजस्थान में। अ, सोनिया गांधी से मिलने के बाद sachin pilot ऐसे ही खुश नजर आ रहे हैं, माना जा रहा है कि उन्हीं के सर पे ताज ताजपोशी होगी। तो ऐसे में ashok gehlot के हाथ में कुछ भी नहीं बचा और वहीं विपक्ष हमलावर हो रहा है। क्यों? क्योंकि ashok gehlot खुद ही मौका दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि ashok gehlot खुद ही बार बार जो है मौका दे रहे हैं। आपने विधायकों का इस्तीफा करवा दिया, आप अपनी ताकत दिखा के गांधी परिवार को ही कमजोर कर रहे हैं, हाईकमान को कमजोर कर रहे हैं। आप क्या सोच रहे हैं कि आने वाले वक्त आपके लिए अच्छा हो जाएगा? ashok gehlot जी, आपको अब होशियार हो चाहिए, अब आपके दिन खराब जाने वाले हैं और इसीलिए तिल मिलाकर आप ये बयान दे रहे हैं। और pm modi जब जाते हैं तो उस पर भी आप हमला करते हैं। राजस्थान में अगर यही रहा तो आने वाले वक्त में सबको पता है कि बीजेपी की सरकार बनेगी और कांग्रेस का सफाया हो जाएगा। इसीलिए हमने आपको दोनों वीडियो दिखाया ताकि दोनों वीडियो देखकर आप समझ जाइए कि दरअसल खेला क्या होने वाला। आपको तो जब जैसे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे, आपको रातों रात पहुंच जाना चाहिए वहां पे और आपके लिए मैसेज अच्छा पहुंच जाता है, लेकिन वो आप नहीं करेंगे, आप हमलावर होंगे। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सवाल है, तमाम चीजों को लेकर सवाल है। बहरहाल देखना होगा कि आखिर राजस्थान के चुनाव में होता क्या है, देखना होगा कि बीजेपी का क्या रोल रहता है और ये जो घमासान मचा हुआ कांग्रेस में भी, उससे कैसे उभर पाते हैं ashok gehlot, ये एक बड़ा सवाल रहेगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहे SPN9news। नमस्कार।